अगर आप stockmarket में ट्रेड करते हो या forex मार्केट में ट्रेड करते हो तो आज एक बहुत अच्छी चीज आपको सीखने मिलेगी, Dollar Index DXY, ये क्या होता है। तो guys, my name is Anish Singh Thakur, I welcome you to a wonderful educational video जहां पे आपको आपकी trading के लिए, अ, जो जर्नी है उसके लिए आपको एक और साथी मिलेगा या एक और वेपन मिलेगा कि आप अपनी फाइट कंटिन्यू कर पाओ। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको डिस्कस करूंगा आपके साथ कि होता क्या है DXY यानी कि Dollar Index, जिसका डेली चार्ट मैंने आपके सामने खोला हुआ है। ठीक है, ये इसका डेली चार्ट है और डेली चार्ट देख के तो हम लोगों को जो टेक्निकल एनालिसिस वाले बहुत कुछ समझ में आ रहा होगा कि ये एक हायर जोन्स में जाके, बोल सकता हूं मैं अपने लाइफ का तो नहीं बट अपने एक बहुत ज्यादा, मतलब 2002 के बाद 20 साल के बाद एक नया हाई बनाया। 20 साल क्या तो नहीं है, तो 20 साल के पहले इसने नया हाई बनाया था, इससे पहले का जो है 20 साल पहले था। मतलब रिसेंटली एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे अपन को मंथली टाइम फ्रेम पे देखने मिल रहा है। फिलहाल देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे अपन को एक हायर वीक रिजेक्शन मिल रहा है। बट ये होता क्या है, तो Dollar Index क्या है गाइस, एक इंडेक्स है जो DXY करके सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा इस तरीके से। ये डॉलर की वैल्यू बताता है। ये जो है क्या हुआ, ये बनाया गया है 6 करेंसीज को कंबाइन करने के साथ, तो इसकी बेस वैल्यू ना 100 रहती है, इतना जानना जरूरी था, इसके बाद अपन को इसकी कोई जरूरत नहीं है। तो ये अपन को ना वैल्यू बताती है डॉलर्स की वर्सेस अदर करेंसी पेयर्स। तो ये बड़े-बड़े करेंसी पेयर्स हैं और ये इनके अगेंस्ट बना रहे हैं, मतलब वो अगर इनके अगेंस्ट ऊपर जा रहा है तो डॉलर की वैल्यू ऊपर जा रही है। जैसे कि अभी अगर इसकी वैल्यू कितनी चल रही है 107, तो जब Dollar Index की वैल्यू 100 होती है तो हम मानते हैं सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। लेकिन जैसे 101, 102, 103, 105, 107 जैसा कि इस वक्त दिख रहा है, स्ट्रांग हो गया डॉलर। डॉलर इस वक्त काफी ज्यादा मजबूत हो गया है, हम ऐसा मान सकते हैं। अगर डॉलर, Dollar Index की वैल्यू कभी 100 के नीचे चली जाए, यानी कि 98, 95, तो हमें मालूम चलेगा, जैसे ये देखो इस रेंज में दिख रहा है 93, 92, तो हमें मालूम चलता है कि डॉलर की वैल्यू यहाँ पे डॉलर रिलेटिवली बाकी के कंपैरिजन में काफी ज्यादा वीक हो चुका है। आप इससे ये चीज पता लगा सकते हो। तो इसका क्या रिलेशन है stockmarket, देखो अभी दिख रहा है क्योंकि अभी फिलहाल ये प्रेजेंट टेंस का डेटा दिखाता है, तो दिखा दिख रहा है अपन को डेली टाइम फ्रेम पे एक हायर विक रिजेक्शन वाली कैंडल बनाया हुआ है, यानी कि हमको एक, एक शूटिंग स्टार जैसा या ड्रैगन फ्लाई डोजी जैसा, ग्रेवस्टोन डोजी जैसा अपन को दिख रहा है वो। तो देख, that's why the value is pretty low compare to other currencies. तो ये दो लोगों के काम आ सकता है, stockmarket वालों के भी काम आ सकता है और forex वालों के भी काम आ सकता है। तो सबसे पहले ना अपन चलते हैं stockmarket वाले के लिए, पहले आते हैं stockmarket के लिए। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे ना NIFTY ओपन करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं NIFTY ओपन करता हूँ और NIFTY ओपन करने के बाद NIFTY का चार्ट सबको डिलीट कर देता हूँ। पहले मैं आपको दो चीज दिखाऊंगा, पहले मैं आपको दो की बेनिफिट्स दिखाऊंगा कि आप एक स्विंग trading में भी कैसे यूज कर सकते हो, स्विंग पॉइंट ऑफ व्यू बनाने के लिए, और इंट्राडे trading में आप कैसे ऐसे यूज कर सकते हो, दो चीजें बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं। NIFTY का चार्ट मैंने आपके सामने खोल दिया। अब यहाँ पे आकर के ना मैं, अ, यहाँ पे अपन को एक, अ, ऑप्शन मिलता है ये प्लस दबाने से कंपेयर सिंबल। कंपेयर करूंगा DXY को। जैसे मैंने DXY को कंपेयर करने के लिए किया तो आप देख सकते हो कि ऐसे में समझ में नहीं आएगा, तो हम क्या करेंगे, अपने NIFTY को भी लाइन चार्ट बना देंगे। तो आपको क्या दिख रहा है, तो आपको एक मोटे मोटे तौर पे दिखेगा कि इसका ना एक नेगेटिव कोरिलेशन है stockmarket के साथ, ठीक है। अगर आप देखेंगे, थोड़ा सा अपन जूम इन करते हैं तो देखिए आपको जैसे ही इसमें एक स्पाइक नीचे की तरफ, एकदम छोटे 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 सिग्नल छोड़ दीजिए, बट जो बड़े बड़े मेजर मूवमेंट दिख रहे हैं, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है मार्केट एकदम ज्यादा नीचे की तरफ जा रहा है, आपको दिख रहा है कि यहाँ पे ऊपर की तरफ, जब ये नीचे जाना चालू किया उसी समय ऊपर जाना चालू किया, ठीक है। फिलहाल ये नीचे की तरफ का कर्व बना रहा है, ये ऊपर की तरफ का कर्व बना रहा है NIFTY, तो हमको दिखता है कि लॉन्गर टाइम फ्रेम पे हमको एक नेगेटिव कोरिलेशन देखने मिल रहा है, ठीक है। अब इसी के, इसी में अगर मैं क्या करूं आपके लिए, अब मैं आपके लिए यहाँ पे चार्ट खोल दूं किसी forex करेंसी, forex पेयर का, तो अपन नहीं, अपन NIFTY में ही पहले काम कर लेते हैं, बाद में forex पे जाएंगे, ठीक है। तो मैंने दिखा दिया कि Dollar Index का stockmarket के साथ, अगर मैं डाउ जोन्स भी ओपन कर दूं तो भी आपको लगभग लगभग वैसा ही कोरिलेशन देखने मिलेगा। दोनों मार्केट अभी ओपन है, तो दिख रहा है आपको ये हल्का सा नीचे की तरफ का कर्व बना रहा है। अगर मैं अभी पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम खोल दूं तो दिख रहा है आपको फिलहाल Dollar Index अपन का थोड़ा सा नीचे जाने का एंगल बना रहा है, हमारा डाउ जोन्स ऊपर का एंगल बना रहा है। यहाँ पे स्ट्रेट अप गया है, यहाँ पे स्ट्रेट नीचे गया है, तो शॉर्ट टाइम फ्रेम पे भी उल्टा कोरिलेशन बना हुआ है। अब हम trading की बात करते हैं, सीधे trading की। ये भाई मदद कहाँ आ सकता है? मेरे को एक, अभी एक डेट याद है, मैं यहाँ पे कैंडल वापस से खोलूंगा और मैं बोलूंगा डेट छह, आज क्या तारीख है, आठ जुलाई ना, सिक्स्थ जुलाई का मैं टाइम, मैं से पहले ना मैं कंपेयर पे जाकर के इसे मैं हटा रहा हूँ, ठीक है। और मैं आपके लिए पांच मिनट का टाइम फ्रेम खोल रहा हूँ और मैं आपको सिक्स्थ जुलाई पे, आ, सिक, आ, कहाँ गया ये, ये फिफ्थ जुलाई पे आपको मैं लाना चाहता हूँ। फिफ्थ जुलाई को आपको दिख रहा है साढ़े बारह बजे दिख रहा है आपको कैसा फॉल आया। अभी ऐसे मार्केट में इतना बड़ा फॉल आया, दिख रहा है आपको यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट गैप अप खुलता है पांच तारीख को, पांच तारीख को मार्केट यहाँ पे गैप अप खुला और गैप अप खुलने के बाद बारह बजे के आसपास एक थोड़ा सा हाई बना करके एक रेड कैंडल बना दिया और वहां से जो मार्केट गिरा है, अगर ये वाला मूव आपके हाथ लग जाता मान लो ये वाला, तो आप तो काफी बढ़िया पैसे बना सकते थे। It is around two hundred rupees fall in Nifty, तो बैंक NIFTY में भी उसी लगभग वन परसेंट का फॉल है, काफी अच्छा पैसा बनता है यहाँ पे वन पॉइंट थ्री परसेंट अगर मूव कैप्चर कर लो तो। हम यहाँ क्या कर सकते हैं, सेम टाइम पे Dollar Index खोलते हैं और मैं इसमें भी पांच मिनट का टाइम फ्रेम खोलता हूँ और मैं जाता हूँ पांच तारीख को, ठीक है। तो फिफ्थ ऑफ जुलाई मैं जाऊंगा, फिफ्थ ऑफ जुलाई, और देखूंगा कि वहां पे फिफ्थ ऑफ जुलाई को क्या हुआ, ठीक है। Let's go to fifth of July, okay fifth of July, ठीक है, ये आ गया फिफ्थ ऑफ जुलाई, ओके। तो अगर मैं आपको पांच जुलाई को लेके जाऊं, आपको थोड़ा बहुत प्राइस एक्शन आता होगा तभी एडवांस लेवल का वीडियो देख रहे हो, मैं अग्री, नहीं तो मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस आते हैं, रेगुलर मार्केट एनालिसिस भी आता है, वो भी देख सकते हो। तो अगर आपको दिख रहा है कि मार्केट एक कंसोलिडेशन, एक रेंज में घूम रहा है, ठीक है, एक अचानक से साढ़े बारह बजे बारह पैंतीस पे आपको दिख रहा है कितना बड़ा ब्रेकआउट है यहाँ पे, अगर आप आज के बाद थोड़ा सा आप NIFTY है तो बैंक NIFTY भी देखते होगे, है ना, मे बी डाउ जोन्स देखते होगे, साथ में अगर Dollar Index भी खोल लिए, कोई सिक्स स्क्रीन सेटअप या फोर स्क्रीन सेटअप नहीं चाहिए, आईपैड नहीं चाहिए नया, एक टैब चाहिए Google क्रोम में कंट्रोल टी दबाने से खुलता है और DXY का trading व्यू में खोल लिया आपने। तो अगर आप उस समय ये देख लेते कि रिसेंटली एक इस लेवल का ब्रेकआउट हुआ है, देखो बहुत बड़ी कैंडल है, तो 12:35 को सेम टाइम पे अगर आप NIFTY आओ तो 12:35 की कैंडल देख रहे हो, यहाँ पे भी हमको जोन तोड़ता दिख रहा है। क्या मालूम चलता है, हमें नहीं मालूम इसके बाद क्या होगा, लेकिन हमको दिखता है कि Dollar Index में इस तरीके का ब्रेकआउट आया और एक और कैंडल ऐसी चली गई, एक और कैंडल, हमारी सेकंड कैंडल, हम यहाँ पे शॉर्ट जा सकते थे। क्यों? डबल टॉप ब्रेकडाउन हो रहा है, एक सपोर्ट लेवल टूटा है, हायर रेंज पे मेरा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है मार्केट, डाइवर्जेंस भी हो सकता है यहाँ पे मिल जाए आपको, और Dollar Index इस तरीके का ब्रेकआउट दे रहा है। अगर आप यहाँ पे शॉर्ट जाते हो तो देखो क्या ब्रेकआउट मिला आपको। सो, एक छोटे टाइम फ्रेम ट्रेडर जो इंट्राडे वाला है उसके लिए भी बहुत काम का आ सकता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 12:35 को India विक्स देखते हैं, India विक्स भी स्पाइक किया, India विक्स की वैल्यू भी बढ़ी होगी और इसकी भी वैल्यू बढ़ी होगी। तो ये दो चीजें आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट देते हैं trading आपकी आसान करने के लिए। तो Dollar Index एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, अगर आप इसको यूज करने सीख जाओ। नेगेटिव कोरिलेशन, सिंपल, ज्यादा दिमाग नहीं के बात घुमाना, इंग्लिश हिंदी में बताऊं सिंपल वर्ड्स में, उल्टा रिलेशन है भाई इसका, बट ऐसा नहीं छोटी छोटी कैंडल इस तरीके के ब्रेकआउट्स आए, आप ध्यान दीजिए। अब मैं आपको बताता हूं, अब मैं आपको लेके चलता हूं डेली टाइम फ्रेम पे। क्या बोलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे भी Dollar Index, भाई दिख रहा है आपको कैसा हायर विक रिजेक्शन। तो अगर मार्केट गिरता भी है तो मेरे हिसाब से एक नेक्स्ट सपोर्ट लेवल तो ये अपना जेन्युइन सपोर्ट लेवल सपोर्ट एक ये भी हो सकता है, एक फिर भी, फिर भी मतलब अगर ये नीचे जा रहा है, अगर ये लेवल को तोड़ता है तो हमको दिख सकता है कि stockmarket थोड़ा सा भी बुलिश हो सकता है, जिस तरीके से मैं सिचुएशन देख रहा हूं। तो एक अनुमान है, मतलब हो सकता है ये कभी आठ घंटे बाकी आठ घंटे में ऊपर चला जाए, बट मैं, मेरा काम है आपको समझाना था, ठीक है। तो I hope you understood the, यहाँ पे आपको एक चीज सीखने मिली कि कैसे यूज कर सकते हैं हम NIFTY, बैंक NIFTY के साथ, या even if you, if you trade Dow Jones and all, ये आपको वहां भी काम आ सकता है, आपके वहां भी काम आएगा, ठीक है। तो अपन वापस से आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसी पॉइंट पे आ जाते हैं क्योंकि एक रिसेंट स्पाइक है जो मैंने, मैंने देखा था, मैंने क्योंकि I was watching the market, that's why मुझे एग्जैक्ट डेट और इंसिडेंट याद है, ठीक है। तो गाइज हो गया stockmarket वालों का, Dow Jones, NIFTY, bank NIFTY सब कुछ इसको फॉलो करते हैं। तो अब आते हैं डॉलर forex में। अभी जिन लोग forex नहीं करते फिर भी देखो बिल्कुल आप लोग forex ट्रेड कर सकते हो आराम से। EXNESS नाम का आप अकाउंट यूज कर सकते हो और उसमें बढ़िया काम हो रहा है। इवन सीएमएस प्राइम भी यूज कर सकते हो, तो you can trade forex as well, और उसमें अमेरिकन मार्केट भी कर सकते हो। अब डॉलर, अब forex में क्या दो टाइप के पेयर होते हैं, एक में जिनके आगे यूएसडी नहीं, मतलब इनके पीछे यूएसडी होता है, एक में आगे यूएसडी होता है, जैसे यूएसडी कैड यानी कि कैनेडियन डॉलर, यहाँ पे डॉलर अमेरिकन डॉलर प्राइमरी एक मेन पेयर है और ये सेकेंडरी। तो अगर Dollar Index की वैल्यू बढ़ेगी तो गेस कर सकते हो यूएसडी कैड की वैल्यू बढ़ेगी कि घटेगी, ऑब्वियसली बढ़ेगी, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर मैं forex खोलता हूं आपके लिए, और यूएसडी कैड खोलता हूँ और आपको डेली टाइम फ्रेम दिखाता हूँ। क्या लग, और तो आपको क्या थोड़ा सा दिख रहा है उसी की तरह बिहेव कर रहा है, दिख रहा है कि आपको हाई हाई पे हाई पे ही है और अभी गिर रहा है, वो भी गिर रहा है, यहाँ पे ये भी गिर रहा है। देखा जाए तो ये पांच मिनट का टाइम फ्रेम खोल दिया मैंने, तो एक और यहाँ पे मैं डेली टाइम फ्रेम खोल देता हूँ आपके लिए Dollar Index का, ठीक है। देखें यहाँ पे आप देखो ये क्या दिख रहा है आपको, फिलहाल देखें तो थोड़ा सा गिरता हुआ दिख रहा है, तो यूएसडी कैड की वैल्यू भी यहाँ पे गिरती हुई दिख रही है। अब अगर मैं आपको ऐसा पेयर खोल दूं जो कि यूरो आगे है ये पीछे है, तो अगर Dollar Index नीचे आ रहा है तो ये ऊपर जाना चाहिए। देख लेते हैं, देखो कैसी कैंडल बन रही है, एग्जैक्टली उसकी उल्टी। देखें आप, अगर आप Forex ट्रेडर हैं तो भी आपको यहाँ पे एक जबरदस्त अपॉर्चुनिटी मिलती है कि देखो यहाँ पे लोअर विक रिजेक्शन बना रहा है, एकदम उसका उल्टा। वहां पे ग्रेवस्टोन डोजी, यहाँ पे ड्रैगन फ्लाई डोजी, तो ये तो हैमर बन गया है, एक ऐसा वाला आपको ब्रेकआउट मिल रहा है। तो इससे क्या सीखने मिला, इससे सीखने मिला जिनमें भी डॉलर आगे लगा हुआ है they will follow the dollar index, जिनमें डॉलर पीछे लगा है they will do the exact opposite of dollar index. अब एक काम करते हैं, इनमें भी ना, जैसे कि हम अब, अब छोटे टाइम फ्रेम पे trading हो सकती है क्या, तो अपन एक बार ना साढ़े बारह बजे के करीब ना आते हैं यूरो यूएसडी पे सेम टाइम, ठीक है। पांच मिनट टाइम फ्रेम खोल रहा हूं और सेम टाइम पे ना सब हटा रहा हूँ, डिलीट कर रहा हूँ सारी चीजें, और पांच तारीख को मैं साढ़े बारह बजे आना चाहता हूँ, ठीक है। पांच तारीख को साढ़े बारह बजे, बारह पैंतीस पे देखें, देखो अगर आप ये वीडियो आज आपने देखा, अब से ऐसा होगा तो बेनिफिट ले पाओगे। आप देख रहे हो कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल, कितनी बड़ी रेड कैंडल से तोड़ रहा है, तोड़ दिया भाई सपोर्ट लेवल, तो price action is enough. But if you want one more confirmation, वो कौन दे सकता है आपको? आपको DXY दे सकता है। देखो सेम टाइम 12:35 पे इसने ब्रेकआउट किया, तो this is a very good thing कि यूरो यूएसडी को आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते थे और यहाँ पे काफी पैसे, पैसे बना सकते थे। अब एक काम करते हैं, यूएसडी का कोई पॉजिटिव पेयर लेते हैं, जैसे यूएसडी जेपीवाई ले लेते हैं, ठीक है, यूएसडी जेपीवाई ले लेते हैं। तो इसको भी खोलते हैं अपन, चलते हैं पांच तारीख को, ठीक है, पांच तारीख, अगर पांच तारीख को चलेंगे, पांच तारीख को बारह बजे, ये देखो पांच तारीख को बारह बजे के आसपास यहाँ पे ये बिहेव नहीं किया, ठीक है, ओके, ये उतने अच्छे से बिहेव नहीं किया, okay, this is very important कि आपको मालूम हो कि हर बार हर चीज इस तरीके पांच जुलाई को it is not behaving as per this situation, ठीक है, ये भी साथ में गिर रहा है। ये क्यों है? क्योंकि देखो सब कुछ डॉलर का नहीं है, यहाँ पे जापानीज येन का भी इन्फ्लुएंस है, तो, तो इसीलिए we will never work on alone DXY। हम लोग को प्राइस एक्शन कंफर्मेशन जरूरी है। अगर हमको यहाँ पे बाय करना था तो हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है कि ये लेवल चाहिए था ब्रेकआउट के लिए, वो ऊपर तोड़ा ना, इसने तोड़ा लेवल ऊपर, आप भी तोड़ो। Price action is one, then DXY।
एक्चुअली कोई भी कोई भी अगर आप एक्स्ट्रा इंडिकेटर यूज करते हो उसको सेकेंडरी यूज करो, प्राइस एक्शन को पहले यूज करो, ठीक है। हम दूसरा पेयर देखते हैं, क्योंकि देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये कितने बजे, कितने बजे हो रहा है, ये हो रहा है बारह, साढ़े बारह, यानी कि ये ना यूरोपियन मार्केट का टाइम है, ठीक है गाइस, यूरोपियन मार्केट का। तो डॉलर कौन सा, अमेरिकन मार्केट, तो सात बजे एक्टिव होता है। ये कौन सा, जापान एशियन मार्केट सुबह चार बजे इंडियन टाइम के हिसाब से बता रहा हूँ, चार बजे पांच बजे एक्टिव होता है। तो एक काम करते हैं, यूएसडी में आगे लगा ऐसा पेयर देख लेते हैं जो यूरोप से कुछ रिलेटेड हो, ठीक है। तो अपन जीबीपी यूएसडी देख लेते हैं, तो ये तो आगे पीछे लगा हुआ है एसडी यूएसडी कार्ड देख लेते हैं। चलो ये दोनों एक ही एरिया के, मतलब American, northern American, north America उसके हैं, तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे काम किया क्या, ओके यहाँ पे ये काम कर गया। तो हमको क्या देखने मिल रहा है यहाँ पे, ये देखो, आ, बस ये बहुत अच्छा हुआ कि ऐसे एग्जांपल मिल गए। ये देखो यहाँ पे क्या हुआ, ट्वेल्व थर्टी फाइव को ओ, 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 आ गया ब्रेकआउट आ गया, बट मेरे को ब्रेकआउट से ज्यादा जरूरी है क्या मैंने कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल तोड़ा। तो आप देख सकते हैं उसने रिसेंट जो सपोर्ट था रेजिस्टेंस टाइमिंग तो उसे ब्रेक किया और मूव कर। हम यहाँ पे लॉन्ग जा सकते थे, क्यों, प्राइस एक्शन कह रहा है, ठीक है, बढ़िया बॉटम बना रहा है, ब्रेकआउट किया, ऊपर जा रहा है बारह पचास को, बारह पचास को डीएक्सवाई क्या कर रहा है, बारह पचास को डीएक्सवाई ऊपर ही जा रहा है और ब्रेकआउट कर चुका है। तो आप यहाँ पे सॉलिड तरीके से यूएसडी कैड पे लॉन्ग जा सकते थे, अपने कोई अगला प्राइस एक्शन लेवल का, जैसे कि ये वाले लेवल का टारगेट बना सकते थे। आपको इजी इजी यहाँ पे कितने पिप्स का टारगेट मिल जाता है, you could have made twenty seven pips minimum target. अगर आप दूसरे नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल पे जाओगे तो वो यहाँ मिलता है, यहाँ आओगे तो आप फिर से कैलकुलेट कर सकते हो कि again these two targets could have been achieved. अगर यहाँ से यहाँ तक कंपेयर करोगे तो दिस इज लाइक नाइंटी पिप्स, तो बहुत बढ़िया टारगेट्स हैं, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो मैंने आपके लिए राइट टाइम पे बना दिया। अब आप इस इंडेक्स को अपने स्विंग trading में और इंट्राडे trading में यूज कर सकते रहेंगे। तो stockmarket के साथ सिंपल है, उल्टा कोरिलेशन है, लेकिन एकदम अंधे होकर के कि नहीं भैया Dollar Index बढ़ गया तो मैंने stockmarket शॉर्ट कर दिया, नहीं, जब प्राइस भी आपका कोई सपोर्ट तोड़े और Dollar Index वहां पे एकदम से इंक्रीमेंट हो जाए तो आप शॉर्ट करो। अगर Dollar Index कम हो गया, गिर रहा है, गिर रहा है मतलब कि stockmarket के लिए अच्छा है, खरीद मत लेना यार। आपको वेट करना है NIFTY का पांच मिनट पे पंद्रह मिनट कोई लेवल बनाओगे एक घंटे पे और आपको लगेगा हाँ ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिया और सेम टाइम पे डीएक्सवाई नीचे गया, तो हम लोग को कॉन्फिडेंटली ट्रेड लगा करके होल्ड करने में इजी होगा। तो I hope everything is making sense to you. Talking about forex, तो forex में देखो यूरो यूएसडी है तो इसका उल्टा कोरिलेशन है, यूएसडी कैड है इसका सीधा कोरिलेशन है। और कभी भी टाइम मैटर करता है, अगर आपका एशियन जोन पेयर्स को आप एक्टिव हैं क्या, चार बजे से लेकर के बारह बजे तक एशियन जो होते हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान, कोरिया, ये मतलब कोरिया तो नहीं, हाँ कोरिया की करेंसी भले मेजर नहीं माइनर होगी, बट द एशियन जोन, मतलब देखो मैं आपको सिंपल कर देता हूँ, आपके लिए मैं मैप खोल देता हूँ, ओके आप खुद ज, आ, लोड नहीं हुआ ठीक से, मैं रिफ्रेश करता हूँ एक मिनट, ठीक से लोड नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। एक बार और रीलोड करके देखते हैं। चलो यार कोई नहीं, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे एशियन जोन दिख रहा है, शंघाई, हैंगसेंग, ये इंडियन टाइम के हिसाब से बता रहा हूँ। देखो ये तीन, ये पता नहीं कौन सा टाइम दिखा रहा है, ईटी दिखा रहा है, छोड़ दो उस टाइम को, मैं बताता हूँ। इंडियन टाइम सुबह चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक, तो जैसे ही एक बजा यूरोपियन जोन, एक दो तीन चार चार पांच छह सात आठ, जैसे सात आठ बजा अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ये एरिया, ऐसे करके आप उसको यूज कर सकते हो, अ, DXY नॉलेज को अपने forex पेयर्स में, ठीक है। अगर आप stockmarket ट्रेड करते हैं, Zerodha is the best platform जो मैं यूज कर सक-, करता हूं, और उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको Forex ट्रेड करना है, EXNESS अब इतने सारे लोग यूज कर रहे हैं, मेरे को पॉजिटिव फीडबैक मिल रहा है, आप आराम से ट्रेड कर सकते हो। EXNESS में पैसे डाल करके आपको विड्रॉल और पेमेंट दोनों मिल रही है। पी टू पी सिस्टम है तो आपको वो टेंशन नहीं कि Forex कंपनी पे कर रही है तो पैसा क्या, क्या दिखाऊंगा, you can show it, like आपके सी आपको बता देंगे, लाइक एक्स्ट्रा इनकम वगैरह जो होती है उस हेड में अपन डाल सकते हो, क्योंकि पी टू पी ट्रांजेक्शन होता है और वो चल रहा है India में, ठीक है। तो these two things you can do. और कैसा लगा वीडियो बताओ, आ, क्या चाहते थे कि मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं Dollar Index के ऊपर? अच्छा लगा तो लाइक कर देना, बता देना कमेंट में कैसा लगा, और किसी टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हो तो बता देना, और कोई रिक्वायरमेंट है मेरे तरफ से तो वो भी बता दो, मैं करता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। Thank you so much and I am in I am travelling a lot and बहुत मेरा भी मन कर रहा है काफी सारा कंटेंट बनाऊं आप लोगों के लिए, काफी अच्छा बनाऊं, बट मेरी आदत है कोई भी काम करता हूं तो अच्छे से करता हूं, ऐसा कभी कर दी कभी नहीं कर दिया नहीं, तो इस तो मैं अच्छे से बहुत सारे कंटेंट बनाने वाला हूं आप लोगों के लिए। सो सब्सक्राइब कर लेना, नहीं किया है तो, कर लिया तो बेल आइकन दबा देना, ठीक है। Thank you so much guys, I will see you in some other video, definitely market analysis. Bye bye.